सब्सक्राइब कीजिए मेरी यूट्यूब चैनल का और वेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पासके लेटेस्ट अग्नालॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके डिवाइस में Android 10 अपडेट आने के बाद बैटरी ड्रेन प्रोब्लम आ रही है तो उसे कैसे आप फिक्स कर सकते हैं दोस्तों तो इस वीडियो को पुरा देखिएगा और लाइक कर दीजेगा इस वीडियो क टेक दोस्तों चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो देखिए दोस्तों कई सारे डिवाइस में Major OS अपडेट आने के बाद बैटरी ड्रेन प्रोब्लम आ जाती है तो वो प्रोब्लम सॉफ्ट्वेर के कारण होती है ना कि हार्डवेर के कारण तो आप जो सॉफ्ट 28Hz को प्रेस कर देना है तो यहाँ पे देख सकते हैं एक नया ओप्सन आएगा जो की होगा बैटरी स्टेटस, करेंट वैल्यू, एवरेज वैल्यू तो यहाँ पे आपको क्विक स्टार्ट पे क्लिक कर देना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह वार्निंग देगा तो आपको okay कर देना है तो आपके phone की जो screen होगी वो off हो जाएगी तो आपको कोई भी button को press नहीं करना है यह automatic ही कुछ दिर बाद यह on हो जाएगा device से यहां पर देख सकते हैं यह on हो चुका है तो इससे होता क्या है कि माली जी आप अपने device को 50% आपके device में battery है और वो automatic ही drain होका 30 20% पर आ जाती है तो अगर आप इस setting को अपने device में apply करते हैं तो जो आपके device में सही battery percentage होगा वो यहां पर आ जाएगा दोस्तों कई बार क्या होता है कि battery automatic ही drain हो जाती है 50% आपके device में battery है तो वो 30% 20% 10% पर आ जाता है तो अगर आप इस setting को अपने device में apply करते हैं तो आपक डिवाइस में जो सही बैटरी परसेंटेज होगा वो बताएगा दोस्तों तो अगर आपके भी डिवाइस की बैटरी है वो काफी अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को कर दिजेगा लाइक चैनल पर नहीं है तो चैनल को कर दिजेगा सबस्क्राइब मैं मिलता हूँ आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वंदे मातरम